वरतमान जो परस्तितिया हैं कि उनको देखते हुए और हमारे परदेश में जो इन्युवर्शिटिेंज के जो विद्यारति है उनकी सेश्रही परिक्साओं के आयोजन के संबंध में चूप्य वरतमान में जो परस्तितिया है उसमें कोरोना का पसार भड़ रहा है और परिक्साओं के आयजन के लिए विद्यार्थियों के आवागमन के जो संसादन है वो पूरी तरह से यहाँ उपलब्द नहीं होने और उसके साथ साथ विद्यार्थियों के जो रहने की वैस्ता है हमारे 16 वा साधी की जो वेशता है, वो पूरी तरह से सेंटरल गवर्मेंट की और हमारी जो एड़ाजरी है, हैल्थ एड़ाजरी, उसके अनुसार खोलने की इस्तथी नहीं होने की वज़े से और उसके साथ साथ राजस्तान की हमारे जो विद्यारती है पिसले लंबे समय से पिसले कई दिनों से युनिवर्सिटीज के एक्जाम्स को पॉस्टमॉंट करने की एमान करने और इन तमाम परस्तिटियों को मते नजर रखते हुए आज राजस्तान के हमारे माननी मुख्यमंतरी आदर्नी असोक एलोजी के निवास इस्तान पर मुख्यमंतरी जी के दोरा एक विशेस मिटिंग बुलाई गई और इसमें तमाम जो हमारे वर्तमान परिपेक्स की परस्तितिया हैं उसको मुख्यमंतरी मौदे के समख से रखा गया और राजस्तान के मुख्यमंतरी मौदे ने राजस्तान के विद्यार्थियों की मान और कोरोना की वर्तमान परस्तितियां और परिक्षाओं के आयजन वर्तमान में जुलाई में आयजन से सम्मंदित आ रही दिकतों को पूरी तरह से सुनाओ और मानी मुख्यमंद्री मोदे ने हमारे विद्यार्थियों की मांगों के अनुरूप और वर्थमान पस्तितियों को देखते हुए राजस्तान की हमारे तमाम विसो विद्यार्थियों की जो परिक्साएं जुलाई में आयजित की जानी थी उन परिक्साओं के समझ में माहनी मुख्य मंद्री मौदे ने ये निर्णे किया है उनके नेतरतों में कि तमाम हमारी जो UG और PG की परिक्साएं है वो आयजित नहीं की जाएगी और हमारे विद्यार्तियों को कोरोना की इन परस्थितियों में परमोट करने का अगामिक अक्साओं में पर्मोट करने का निर्णे मुख्यमंद्री मौदे के निर्देसामसाओ लिया गया है मैं समझता हूँ की माणी मुख्यमंद्री जीने वर्तमान हमारे लिए सरों पर है और विद्यारतियों का स्वास्टिका की इस्थि करती को जियान में रखते होए मुक्यमंत्री जिने कंवीर्ता से ये निरने लिया है अब तमाम हमारे राजस्तान के विश्व विद्यारती चाहिए यूजी के विद्यारती हैं चाहिए वो आगामिक अक्सावों में पर्मोट किया जाएगा और उसके साथ-साथ परिक्सा परिणाम वो अंकों का दिर्दारण करने के लिए उक्यमत्री मौदे निर्देश दिये कि MHRD और UGC की जो भी आने वाले दिनों में जो गाइडलाइन आएगी उस गाइडलाइन के आने के बाद में तमाम विश्व विद्यारियों को एडवाजरी जारी की जाएगी और UGC की गाइडलाइन के अनुसार अंकों का निर्दारण और जो परिणाम है उसका पूरी एक विश्वित्रित कारी उजना बना करके विद्यार्थियों के और चात्रों के हितों में निर्दे किया जाएगा मैं सभी विद्यार्थियों से यही कहना चाहूंगा कि राजस्तान की मुख्यमंत्री मौद है जो आम जिनके परती समिधन सील है और उन्होंने आज एक बह के लिए चात्रों की जो लंबे समय से मांग चल रही थी त्यान में रखते हैं धन्यवाद